स्वागत है आप सभी का एक नए वीडियो लेक्चर में। आज का ये लेक्चर रहेगा West Bengal circle PSA question paper 2020। तो जितने भी डिपार्टमेंट के क्वेश्चंस हैं प्लस आपके जीके के क्वेश्चंस हैं सभी को हम इस वीडियो में कवर करेंगे, क्योंकि ये मिक्स जैसे क्वेश्चन था इसलिए साथ में जीके को भी हम कर लेंगे। और आपके मैथ और रीजनिंग के लिए आपको डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा। रेगुलर क्लासेस हमारी चल रही है, आप जुड़ना चाहते हैं मैसेज हमें कर सकते हैं। फोर्टी क्वेश्चन पेपर्स जो हम कर रहे हैं उनकी पीडीएफ फाइल्स विद आपको सोल्यूशन हम प्रोवाइड करवाएंगे और हर एक टॉपिक के लिए आपको वहाँ पे पीडीएफ फाइल मिल जाएगी, वीडियो लेक्चर्स मिल जाते हैं, डेली के डेली आपका एग्जाम होता है और भी बहुत सारी सुविधा, इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस वगैरह हम आपको करवाते हैं, मॉक टेस्ट वगैरह होंगे, तो ये आप हमारे साथ जुड़ सकते हैं। तो पहले यहाँ पे रीजनिंग वाले क्वेश्चंस हैं, यहाँ पे शुरू होते हैं डिपार्टमेंट के क्वेश्चंस। तो आज की वीडियो का जो फर्स्ट ही क्वेश्चन है, देखिए क्वेश्चन के साथ साथ ऑप्शंस भी मैं साथ में बोलता जाऊंगा, तो आप अपने आंसर्स पहले खुद सोचिए, उसके बाद मेरे द्वारा बताए गए आंसर्स के साथ आप चेक कर सकते हैं। आपको ये पता चलेगा अगर आपका इस तरह का क्वेश्चन पेपर आएगा कितने मार्क्स आपके आ सकते हैं और आपको कहाँ पे और तैयारी करने की ज़रूरत है, आपको कहाँ पे कमी महसूस हो रही है, आप अभी पूरी कर सकते हैं। तो चलिए फर्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास, In order to avail credit facility, a bulk customer will have to enter BNPL agreement with a department of post. BNPL stands for। देखिए जो क्रेडिट सुविधा होती है अगर उसका कोई लाभ लेना चाहता है, कोई भी बल्क कस्टमर है, कोई भी थोक ग्राहक है, तो उसको डाक विभाग के साथ एक BNPL समझौता करना पड़ता है। और ये BNPL क्या होता है वो हमें बताना है। ब्रिंग now post letter, आप अभी अपने आर्टिकल्स को लेके आओ, बाद में उनको पोस्ट कर दिया जाएगा। बुक now पे लेटर है, will now पे लेटर या फिर बुक now post now. तो यहाँ पे देखिए BNPL की जो फुल फॉर्म होती है ये होती है आपके पास बुक now पे लेटर। आप अपने आर्टिकल्स को अभी बुक करें और उनका जो भुगतान आपको उनके जो डाक चार्जेस के लिए शुल्क देने हैं वो आप बाद में देंगे। वो बिल जो है किस तरह से जनरेट किया जाता है post office के द्वारा, उसके बाद आपका जो थोक ग्राहक होगा वो कब उसको पे करेगा, कौन से मंथ में या कब कितनी तारीख तक, वो सारी चीज़ें इंपॉर्टेंट है, एक बार डिटेल में पढ़ लेना, बार बार क्वेश्चन पूछे जाते हैं। अगला क्वेश्चन है आपके पास, which of the following statements with respect to my stamp are correct. My stamp के संबंध में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? My stamp is the brand name of any stamp purchased from India. My stamp Bharat में खरीदे गए किसी भी स्टैम्प का या किसी भी डाक टिकट का ब्रांड नेम है। My stamp was introduced in India during Independex 2011। My stamp को भारत में इंडिपेंडेक्स 2011 के दौरान पेश किया गया। तो यहाँ पे एक चीज़ जो आपको बिल्कुल ध्यान में रखनी है, यहाँ पे क्या पूछा गया, करेक्ट आपसे पूछा गया या इनकरेक्ट आपसे पूछा गया है, तो उसी के हिसाब से आपको आंसर देना, जल्दबाजी नहीं करनी। अगर नोट करेक्ट पूछा होता तो क्या आ जाता, करेक्ट पूछा गया तो क्या आएगा, only first only second, both first and second, neither first nor second. तो यहाँ पे इस क्वेश्चन में का जो सही आंसर आ जाएगा ये आ जाएगा आपके पास बी, ओनली सेकंड ऑप्शन जो है ये सही है कि जो माई स्टैम्प है इसको वर्ल्ड फिलेटली एग्जीबिशन इंडिपेंडेक्स 2011 के दौरान दौरान पेश किया गया था। लेकिन जो माई स्टैम्प है ये किसका ब्रांड नेम है, जो आपकी पर्सनलाइज्ड शीट होती है, जो आप व्यक्तिगत शीट बनवाते हैं माई स्टैम्प स्टैम्प्स वाली, उसको कहते हैं माई स्टैम्प, उसका ब्रांड नेम है माई स्टैम्प। तो यहाँ पे इस क्वेश्चन का सही आंसर क्या हो जाएगा, ओनली सेकंड।
Find the odd one out. तो यहाँ पे हमें क्या बताना है, विषम बताना है। विषम का मतलब कि जो इनमें से अलग है। तो यहाँ पे सबसे पहले सुरक्षा बोला गया है, सुविधा बोला गया है, सुकन्या बोला गया है, उस मंगल और सुविधा बोला गया है। तो यहाँ पे इस क्वेश्चन का जो सही आंसर आएगा ये आएगा आपके पास भी। अभी आपको पता है सुरक्षा क्या है, सुमंगल और सुविधा क्या होती है, ये इंश्योरेंसेज होती हैं, P L I R P L I में आपकी आती हैं। लेकिन सुकन्या क्या है, ये आपकी post office सेविंग स्कीम है जो आपके अलग में आ जाती है। तो यहाँ पे इस क्वेश्चन का सही आंसर क्या आ जाएगा, सुकन्या। आपका बैंक आपके द्वार is the tag line of which of the following banks. आपका बैंक आपके द्वार निम्नलिखित में से किसकी, किस बैंक की टैग लाइन है? State Bank of India, post office saving bank, India post payment bank, I C I C I bank. तो यहाँ पे इस क्वेश्चन का जो सही आंसर आएगा ये आएगा आपके अस्सी, इंडिया पोस्ट पेमेंट की ये टैग लाइन है, आपका बैंक आपके द्वार। Maturity of S S A can be, S S A Sukanya Samriddhi account की परिपक्वता अवधि क्या है? अब ये मैच्योरिटी पीरियड क्या होता है, मैच्योरिटी क्या होती है? जब भी आप कोई भी post office में अकाउंट खुलवाते हैं, जैसे मान लो आपने आरडी का अकाउंट खुलवा लिया है, अब यहाँ पे क्या होता है, आरडी का अकाउंट खोलने के बाद आपको पाँच साल तक उसमें पैसे जमा करवाने होते हैं। पाँच साल के बाद जब आपको पैसे विद इंटरेस्ट आपको वापस मिल जाएंगे तो उसका क्या होता है, वो मैच्योरिटी होती है कि वो मैच्योर हो गया, वो पूरा हो गया, आपको आपके इंटरेस्ट सहित जो भी आपने पैसे जमा करवाए हैं वो वापस मिल गए। अब यहाँ पे वही चीज़ पूछी गई है सुकन्या समृद्धि अकाउंट के बारे में भी आपका जो सुकन्या समृद्धि अकाउंट होता है ये कब मैच्योर होता है? After twenty one years from date of account opening, आपने जिस दिन अकाउंट अपना ओपन किया है उसके इक्कीस वर्ष के बाद, at the time of marriage of the girl child at any age on attainment of eighteen years of the age of girl child, या फिर ऑल the above. तो यहाँ पे इस क्वेश्चन का जो आपका सही आंसर होगा ये होगा आपके पास से after twenty one years from date of account opening, खाता खोलने की तारीख से इक्कीस वर्ष बाद। ये ध्यान रखना है, यहाँ पे लड़की की एज की बात नहीं की गई। आपको पता है जो एसएसए का अकाउंट होता है दस वर्ष तक की कोई भी लड़की का खोला जा सकता है। अब मान लीजिए उसने दस वर्ष की उम्र में किसी ने अकाउंट खुलवाया लड़की का, तो वो दस साल आपके उस समय से गिने जाएंगे, उसके बाद आपके इक्कीस वर्ष और इंतज़ार करना पड़ेगा, तब जाके वो अकाउंट आपका मैच्योर होगा, तब जाके आपका अकाउंट जो है वो पूरा हो जाएगा। और यहाँ पे आपको जिसमें डिपॉजिट करना होता है वो कैसे करना होता है, मान लीजिए आपने अब अकाउंट खुलवाया आज की तारीख में, तो आज से लेके चौदह साल तक आप इसमें डिपॉजिट कर सकते हैं, और फिर चौदह के बाद ये आपके पैसे जो भी हैं डिपॉजिट में रहेंगे, उसके बाद ये आपके क्या होंगे, इक्कीस वर्ष की आयु में इक्कीस साल के बाद मैच्योर हो जाएंगे। तो इस तरह से रहता है सुकन्या का, इसको थोड़ा समझ लेना, एक बार आपने समझ लिया आपको दिक्कत नहीं आएगी, जैसा भी घुमा फिरा के क्वेश्चन आएगा आप आसानी से कर पाएंगे। National saving certificate can be closed prematurely in which of the following conditions. तो यहाँ पे हमने मैच्योरिटी का मैंने बताया कि जैसे आरडी अकाउंट खोलते हैं पाँच साल के बाद वो पूरा होता है, इंटरेस्ट आपका और जो आपने डिपॉजिट किया है वो आपको वापस मिल जाता है। उसी तरह से प्री मैच्योर क्या होता है, आप समय से पहले उस निर्धारित अवधि से पहले उसको बंद करना चाहते हैं। तो यहाँ पे नेशनल सेविंग सर्टिफिकेट एनएससी जो राष्ट्रीय बचत प्रमाण पत्र होते हैं, कब उनको समय से पहले बंद किया जा सकता है।
On death of single account holder any or all account holders in joint account. अगर आपका सिंगल अकाउंट था तो उसमें अगर वो सिंगल अकाउंट होल्डर है उसकी मृत्यु हो जाती है, या फिर जॉइंट अकाउंट था, जॉइंट अकाउंट में क्या होता है दो या तीन व्यक्ति वयस्क जो भी होते हैं वो मिलकर खुलवा सकते हैं। तो यहाँ पे दो तीन जितने भी जिन्होंने मिलकर खुलवाया था उनमें से किसी एक की मृत्यु हो जाती है या जितने भी अकाउंट होल्डर्स हैं उन सभी की मृत्यु हो जाती है, तब उसको बंद किया जा सकता है। ऑन कोर्ट ऑर्डर या फिर कोर्ट के आदेश पर on forfeiture by a pledge being a gazetted officer. तो यहाँ पे इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा ये होगा आपके पास डी ऑल the above. इन सभी स्थितियों में, इन सभी कंडीशंस में आपका नेशनल सेविंग सर्टिफिकेट अकाउंट जो होगा उसको प्री मैच्योरली क्लोज आप कर सकते हैं। Premature closure of M I S account in post office can be done after expiry of डाकघर में एम आई एस खाते को समय से पहले बंद किया जा सकता है। कब किया जा सकता है? Six month from date of deposit. तो जिस तारीख को आपने उसमें डिपॉजिट किया है उसके छः महीने बाद, या फिर one year from date of deposit, eighteen months from date of deposit, या फिर two years from date of deposit. यहाँ पे इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा ये होगा आपके पास one year from date of deposit. आपका जो एम आई एस अकाउंट होता है जिसमें आपको हर महीने इंटरेस्ट मिलता है, तो ये भी ध्यान रखना अगर आप उसको प्री मैच्योरली क्लोज करवाते हैं तो कितनी कितनी उसमें आपको कटौती होगी, ठीक है। आपने जो उसमें डिपॉजिट किया उसमें से कितने पैसे काट लिए जाएंगे, कितने परसेंट काट के आपको वापस मिलेगा, ये चीज़ ध्यान में रखना, ये भी पूछा जाता है। तो यहाँ पे इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा बी, खाता खुलने की तारीख से एक वर्ष बाद आप इसको बंद करवा सकते हैं। In case of S C S S in post office which of the following is not true. डाकघर में सीनियर सिटीजन सेविंग स्कीम जो अकाउंट होता है उसके मामले में हमें बताना है कौन सा सत्य नहीं है। सबसे पहले यहाँ पे interest is payable on quarterly basis, ब्याज जो है तिमाही आधार पर आपको मिलता है। Account can be prematurely closed at any time from date of opening, खाता खोलने की तिथि से किसी भी समय आप इसको समय से पहले यानी कि प्री मैच्योर आप इसको क्लोज कर सकते हैं। Account may be extended for a period of five years from date of maturity. खाता जब आपका मैच्योर हो जाता है उसके बाद आप इसको और आगे पाँच वर्ष की अवधि के लिए बढ़ा सकते हैं। तो यहाँ पे ऑल the above. तो यहाँ पे इस क्वेश्चन का जो सही आंसर आएगा हमें क्या बताना है कौन सा सत्य नहीं है, सी ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट हो जाएगी। देखिए जब भी आपका S C S S account जो है मैच्योर होता है तो आप फर्दर इसको तीन साल के पीरियड के लिए बढ़ा सकते हैं, ना कि पाँच साल के पीरियड के लिए। और यहाँ पे इस चीज़ और आपका एस सी एस एस का अकाउंट जो है इसका मैच्योरिटी पीरियड कितना होगा, जो ये होगा पाँच वर्ष। अब यहाँ पे और क्या चीज़ होगी आपको ये चीज़ ध्यान रखनी है। अब यहाँ पे बोलेंगे कि खाता खोलने की तिथि से बाद आप इसको किसी भी समय बंद कर सकते हैं। अब देखिए सीनियर सिटीजन सेविंग स्कीम जो अकाउंट होता है किसका खोलता है, कोई भी सिविलियन है आपका साठ वर्ष से ऊपर है या फिर रिटायर्ड है कोई भी, ठीक है, तो यहाँ पे फिफ्टी फाइव ईयर्स और फिफ्टी ईयर्स की एज होती है, ठीक है, डिफेंस वगैरह से आएंगे तो फिफ्टी फाइव वगैरह, तो इस तरह से रहता है आपका, ठीक है। तो यहाँ पे इसका मतलब क्या है, कोई भी बुजुर्ग है वो इसको खुलवा सकता है और बुजुर्ग जो होते हैं उनको किसी भी समय पैसे की ज़रूरत पड़ सकती है, तो इसलिए इसको खाता खोलने की तिथि से किसी भी दिन, आप चाहे अगले दिन इसको प्री मैच्योर क्लोज करवा लें, कोई फ़र्क नहीं है।
अगला क्वेश्चन है आपके पास, in case of RD account in post office which of the statements mentioned below is false. डाक घर में आपका जो रिकरिंग डिपॉजिट खाता होता है, नीचे दिया गया हमें बताना है ये जितने भी ऑप्शंस दिए हैं इनमें से कौन सा गलत है, कौन सा फॉल्स है। सबसे पहले account can be extended for a further period of five years at current RD interest rates. सबसे पहले यहाँ पे चीज़ क्या बोली गई है कि आपका जो आरडी अकाउंट होता है वो मैच्योर होगा पाँच वर्ष के बाद और उसके बाद आप इसको आगे के पाँच वर्ष के लिए बढ़ा सकते हैं, लेकिन जो आपको इंटरेस्ट मिलेगा इन पाँच वर्षों के लिए जो आप एक्सटेंड कर रहे हैं वो क्या मिलेगा, जो आपके मौके पर ब्याज चल रहे हैं, ठीक है, जो आपके करंट में आरडी इंटरेस्ट रेट है वो आपको इन पाँच वर्षों के लिए मिलेंगे। दूसरा है आपके पास extended RD account can be close at any time during the period of extension. उसके बाद आपके ये जो पाँच वर्ष आपने एक्सटेंड इसको किया है, इन पाँच वर्षों के दौरान आप आरडी के अकाउंट को किसी भी समय बंद कर सकते हैं। लेकिन जो पहले पाँच वर्ष होते हैं उसमें आपके पास क्या कंडीशन होती है कि तीन वर्ष के बाद यानी कि थर्टी सिक्स मंथ्स के बाद ही आप इसको क्लोज कर सकते हैं। लेकिन ये वाले एक्सटेंडेड जो फाइव ईयर्स हैं इसके दौरान आप किसी भी समय इसको बंद कर सकते हैं। उसके बाद आपके पास बोला गया है in case of premature closure of extended RD account RD interest rate for completed years will be applicable. अब देखिए आपका जो यहाँ पे पाँच वर्ष के लिए आपने इसको बढ़ाया है, इसमें आप जितने भी वर्ष कंप्लीट करते हैं, मान लीजिए आप इसको सात साल के बाद प्री मैच्योर क्लोज करवाना चाहते हैं, तो यहाँ पे क्या किया आपने पाँचवें के बाद छठा साल जो है ये आपने कंप्लीट कर लिया, तो इस कंप्लीट ईयर के लिए आपको जो आरडी का इंटरेस्ट रेट है वो मिलेगा, और जो सातवां वर्ष है उसके लिए कौन सा मिलेगा आपको, सेविंग वाला, यानी कि पहले छः साल के लिए आपको आरडी इंटरेस्ट रेट मिलेगा और सातवें के लिए जो आपने कंप्लीट नहीं किया उसके लिए आपको सिर्फ सेविंग का इंटरेस्ट मिलेगा। RD account can be retained up to five years from date of maturity without deposit. उसके बाद मैच्योर होने के बाद आप आरडी अकाउंट को बिना किसी डिपॉजिट के पाँच साल तक बरकरार रख सकते हैं, वैसे का वैसे उसको रहने दे सकते हैं। तो यहाँ पे इस क्वेश्चन में हमें फॉल्स बताना है, तो यहाँ पे इस क्वेश्चन का सही आंसर आएगा आपके पास से, क्योंकि आप जब भी आरडी अकाउंट एक्सटेंड करते हैं तो फर्दर आपको जो इंटरेस्ट मिलेगा पाँच वर्षों के लिए वो आपको वही इंटरेस्ट मिलेगा जब आपने अकाउंट ओपन किया था उस समय जो इंटरेस्ट रेट था। तो ये चीज़ ध्यान में रखनी है, इस तरह के क्वेश्चन कन्फ्यूजिंग से होते हैं, लाइन्स अच्छे से पढ़ लेनी है, फॉल्स पूछा गया था, ए ऑप्शन यहाँ पे आपकी सही हो जाएगी। In case of TD account in post office which of the following statements is correct. डाकघर में टीडी टाइम डिपॉजिट खाता जो होता है आपका, उसके संबंध में कौन सा कथन सही है? Account can be opened with minimum of rupees one thousand and in multiple of one hundred. सबसे पहले जो अकाउंट है आप वन हंड्रेड रुपीज़ से खोल सकते, वन थाउजेंड रुपीज़ से खोल सकते हैं और सौ रुपये के गुणांक में इसको खोला जा सकता है, यानी कि एक हज़ार रुपये के अगर आप इसको ज़्यादा खुलवाना चाहते हैं तो उसके बाद कितने से खुल जाएगा, ग्यारह सौ से खुल जाएगा, बारह सौ से, क्योंकि ये सौ के मल्टीपल में आते हैं। और उसके बाद हम बात करें joint account with up to three adults can be opened. अब यहाँ पे संयुक्त खाता अगर कोई खुलवाना चाहता है तो तीन वयस्क मिलकर आपस में उसे खुलवा सकते हैं।
ऑप्शंस यहाँ पे बोल गए हैं, ओनली फर्स्ट आपकी करेक्ट है, only second, both first and second, neither first nor second. तो यहाँ पे हमें सही बतानी है, तो क्वेश्चन का जो सही आंसर आ जाएगा आएगा आपके पास ही दोनों ही ऑप्शंस आपके बिल्कुल सही है। टीडी अकाउंट आप मिनिमम वन थाउजेंड रुपीज़ से एक सौ रुपये के मल्टीपल में इससे ज़्यादा खुलवा सकते हैं और आपके तीन वयस्क मिलकर इसको खुलवा सकते हैं। Authorised balance of a sub office is fixed by SO जो होता है सब ऑफिस होता है उसका अधिकृत बैलेंस किसके द्वारा तय किया जाता है? हेड ऑफ सर्कल है, सब डिविजनल इंस्पेक्टर है, रीजनल पीएमजी या फिर senior superintendent of post office. तो यहाँ पे देखिए जो सब ऑफिस होता है उसका अधिकृत बैलेंस, अब अधिकृत बैलेंस क्या होता है कि मिनिमम और मैक्सिमम उसके पास कितना नकद शेष हो सकता है, या फिर जो पोस्टेज स्टैम्प्स हैं या बाकी जो भी स्टैम्प्स होती हैं उनमें वो कितना मैक्सिमम बैलेंस जो वो रिटेन करके रख सकता है, अपने पास रख सकता है। तो यहाँ पे इस क्वेश्चन का जो सही आंसर आएगा आएगा आपके पास हेड ऑफ डिवीजन यानी कि senior superintendent of post office या फिर सुपरिटेंडेंट ऑफ post office के द्वारा इस चीज़ का निर्धारण किया जाता है। अगला क्वेश्चन है आपके पास, cash bag is closed and sealed by. Cash bag जो होता है किसके द्वारा इसको बंद किया जाएगा और सील किया जाएगा? सब अकाउंट भी है, उसके बाद पोस्ट मास्टर है आपका, ट्रेजरर है या फिर ऑल the above. तो जो कोषाध्यक्ष होता है आपका, ट्रेजरर जो होता है उसके द्वारा कैश बैग को बंद और सील किया जाता है। तो यहाँ पे सी ऑप्शन जो आपकी सही हो जाएगी। The record showing detail of officials on duty on a particular days, किसी विशेष दिन पर ड्यूटी पर तैनात अधिकारियों का विवरण दिखाने वाला रिकॉर्ड कौन सा होता है? लेजर बुक है, नॉमिनल रोल है, memorandum of distribution of work है, पोस्ट मास्टर्स पर्सनल डायरी है। तो यहाँ पे इस क्वेश्चन का सही आंसर आएगा आपके पास बी, नॉमिनल रोल जो होता है ये दर्शाता है आपके पास किसी भी निर्धारित या किसी भी विशेष दिन में जो ड्यूटी पर तैनात अधिकारी होते हैं उनका रिकॉर्ड दिखाता है ये। उसके बाद है nominal roll is preserved for a period of, nominal roll जो है कितनी अवधि के लिए संरक्षित किया जाता है? ऑप्शन है आपके पास एक वर्ष, तीन वर्ष, सात या फिर स्थायी रिकॉर्ड है। तो नॉमिनल रोल जो होता है ये एक परमानेंट रिकॉर्ड है। तो यहाँ पे इस क्वेश्चन का जो सही आंसर आ जाएगा ये आएगा आपके पास D. The minimum limit for deposit is one lakh fifty thousand in the financial year for and accounts. कौन कौन से खातों के लिए एक वित्तीय वर्ष में अधिकतम जमा राशि जो है यानी कि मैक्सिमम जो आप उसमें डिपॉजिट कर सकते हैं डेढ़ लाख रुपए है। एक वित्तीय वर्ष में डेढ़ लाख रुपए आप मैक्सिमम कौन कौन से अकाउंट में डिपॉजिट कर सकते हैं? एस एस ए है, पी पी एफ या फिर S S A T D है, P P F R D या फिर आर डी टी डी। यहाँ पे इस क्वेश्चन का सही आंसर आएगा आपके पास ये आएगा आपके पास A, S S A Sukanya Samriddhi account और पब्लिक प्रोविडेंट फंड अकाउंट में आप एक वर्ष में, एक वित्तीय वर्ष में, एक फाइनेंशियल ईयर में डेढ़ लाख रुपए जमा कर सकते हैं मैक्सिमम। और दूसरा इनमें एक और जो समानता है वो क्या चीज़ है कि आप इसमें जो डिपॉजिट करते हैं वो पचास रुपये के मल्टीपल में होना चाहिए। तो यहाँ पे एक आपका सही हो जाएगा। The software used for P O S B transaction is, P O S B लेन देन के लिए किस सॉफ्टवेयर का यूज़ किया जाता है? ऑप्शन है आपके पास मैकेमिश है, पॉइंट ऑफ सेल है, फिनेकल है या फिर सैप है। तो यहाँ पे इस क्वेश्चन का जो सही आंसर आएगा ये आएगा आपके पास सी, फिनेकल। अब यहाँ पे ये आपके कौन से आईटी मॉडर्नाइजेशन प्रोजेक्ट वाले क्वेश्चन हैं, आपको भी पता है डिपार्टमेंट में आपको ये दस क्वेश्चन के आएंगे, ठीक है। एग्जाम आपका यहाँ से आएगा दस मार्क्स का जो आपके आईटी मॉडर्नाइजेशन है।
लेकिन डिपार्टमेंट ने आपको स्पेसिफिक कोई पीडीएफ या फिर कोई भी ऐसा मटेरियल नहीं दिया है जहाँ से आप इसको करेंगे और 10 के 10 मार्क्स आप ला सकते हैं। लेकिन अगर आप 40 क्वेश्चन पेपर्स करते हैं तो आपके 10 मार्क्स पक्का आ जाएंगे, क्योंकि ये रिपीटिव क्वेश्चंस होते हैं, बहुत ज़्यादा डीप में नहीं पूछे जाते हैं, वही क्वेश्चंस रिपीट होते हैं जो हर बार पूछे जाते हैं, हर साल पूछे जाते हैं। तो आपको यहीं से वो करने हैं, अच्छे से इनको कर लीजिएगा। Sorting case is prepared by, छंटाई केस कौन तैयार करता है? सबसे पहले head sorting assistant, superintendent of RMS, assistant superintendent of post office या फिर सॉर्टिंग असिस्टेंट। तो यहाँ पे इस क्वेश्चन का जो सही आंसर आ जाएगा ये आएगा आपके पास बी। इसको आपके हेड ऑफ आरएमएस डिवीजन के द्वारा यानी कि सुपरिटेंडेंट ऑफ आरएमएस के द्वारा इसको तैयार किया जाता है। Which of the following statements with respect to mail agent are correct? Mail agent के संबंध में निम्न में से कौन सा कथन चाहिए? सबसे पहले आपको एक चीज़ का पता होना चाहिए, मेल एजेंट जो है वो किसका इंचार्ज होता है? ट्रांजिट मेल ऑफिस का। तो यहाँ पे वही चीज़ बोली है, सबसे पहले बोला गया mail agent has nothing to do with articles contained in closed mail bags handed over to him for disposal. सबसे पहले जो मेल एजेंट को निपटान के लिए बंद थैले दिए जाते हैं उनमें जो लेख होते हैं उसके साथ इसे कोई छेड़छाड़ नहीं करनी है। दूसरा है हमारे पास transit bags handed over to mail agent are opened by him, या फिर दूसरे हमारे पास अब देखिए जो भी ट्रांजिट मेल ऑफिस के लिए आपके ट्रांजिट बैग्स आते हैं, पार पारगमन अपारवहन जो आपके थैले होते हैं उनको आपके मेल एजेंट के द्वारा खोला जाता है। यहाँ पे हमें करेक्ट बताना है, only first, only second, both या फिर नाइदर। यहाँ पे इस क्वेश्चन का जो सही आंसर आ जाएगा ये आएगा आपके पास ही बोथ फर्स्ट एंड सेकंड, दोनों ही आपकी ऑप्शन जो है ये सही है। मेल एजेंट जो है उसको बंद जो थैले सौंपे जाते हैं उनके अंदर के आर्टिकल्स के साथ कुछ नहीं करेगा, लेकिन जो आपके कौन से ट्रांजिट बैग्स होते हैं उनको मेल एजेंट के द्वारा खोला जाता है। Which of the following statement is correct? इनमें से कौन सा कथन जो है वो सही है वो हमें बताना है। It is essential that every sorting assistant must have the sorting list not necessarily committed to memory. यह ज़रूरी है कि प्रत्येक छंटाई सहायक के पास छंटाई सूची होनी चाहिए, लेकिन छंटाई सूची याद होना ये ज़रूरी नहीं है। दूसरा बोला गया it is essential that every sorting assistant should be able to repeat from his memory all particulars of due mail received and delivered to each receipt at each receipt and dispatch. उसके बाद देखिए ड्यू मेल क्या होती है, तो आपकी ऐसी मेल जो आपको समय समय पर या हर रोज़ आपको प्रेषित करनी है या आपको प्राप्त करनी है। जैसे अब आप एसओ में काम करते हैं तो वहाँ पे आप क्या देखते हैं, जो अगर आपके रजिस्टर्ड बैग है अगर उसमें कोई भी आर्टिकल नहीं है तब भी आपको वो प्राप्त होगा। अगर आपके पास प्रेषण करने के लिए रजिस्टर्ड आर्टिकल नहीं है तब भी आपको एम्प्टी वाला रजिस्टर्ड बैग बना के भेजना पड़ेगा। अकाउंट बैग भी इसी तरह से होता है, चाहे उसमें कुछ भी ना हो भेजने को तब भी वो प्राप्त करना है आपको, तब भी वो भेजना है। ये होते हैं आपके ड्यू, यानी कि जो भेजने पड़ेंगे। अनयूजुअल होते हैं जब ज़रूरत पड़ी, जैसे पार्सल बैग हो जाएंगे, कैंप बैग है, स्पेशल बैग है, इन सभी को तभी बनाया जाता है जब इनकी ज़रूरत पड़ती है।
तो वही चीज़ यहाँ पे बोली गई है कि आपका जो सोर्टिंग असिस्टेंट होता है, प्रत्येक छंटाई सहायक जो होता है उसको सारे ही पर्टिकुलर जो आपकी मेल उसको रिसीव करनी है या उसको जो प्राप्त करनी है या उसको प्रेषित करनी है, जो भी ड्यू मेल होगी, ठीक है, उसके जितने भी विवरण है वो उसको याद होने चाहिए। और यहाँ पे हमें क्या बताना है, करेक्ट कौन सी है, only first, only second, both first and second, neither first nor second. तो यहाँ पे इस क्वेश्चन का जो सही आंसर आ जाएगा ये आ जाएगा आपके पास बी, ओनली सेकंड वाली सही है। अब यहाँ पे प्रत्येक छंटाई सहायक को सॉर्टिंग लिस्ट जो है वो बिल्कुल याद होनी चाहिए, क्योंकि अगर उसको सॉर्टिंग लिस्ट अच्छे से याद नहीं है तो वो छंटाई अच्छे से नहीं कर पाएगा, वो बहुत ज़्यादा टाइम लगाएगा आर्टिकल्स की छंटाई करने में अगर उसको ये चीज़ याद नहीं है। तो यहाँ पे इस क्वेश्चन का सही आंसर क्या आ जाएगा, B. Daily report of H S A must be submitted to head sorting assistant की जो दैनिक रिपोर्ट होती है वो किसको प्रस्तुत की जानी चाहिए? हेड रिकॉर्ड ऑफिसर ओनली, सिर्फ आपके जो प्रधान अभिलेख अधिकारी होते हैं उनको सौंपी जाएगी। सुपरिटेंडेंट थ्रू रिकॉर्ड ऑफिसर या फिर अभिलेख अधिकारी को अधीक्षक, सॉरी अभिलेख अधिकारी के माध्यम से अधीक्षक को, सॉर्टिंग असिस्टेंट या फिर इंस्पेक्टर। तो यहाँ पे इस क्वेश्चन का जो सही आंसर आएगा बी, आपकी जो हेड सॉर्टिंग असिस्टेंट की डेली रिपोर्ट होती है, दैनिक रिपोर्ट होती है, अभिलेख अधिकारी क्या करता है उसको अधीक्षक तक पहुंचाता है, यानी कि डायरेक्ट अधीक्षक के पास नहीं जाएगी, वो अभिलेख अधिकारी के थ्रू अधीक्षक के पास जाएगी, ये आप ध्यान रखिए। उसके बाद MATHAMATICS के क्वेश्चन है, डिस्क्रिप्शन में आपको यहाँ पे लिंक मिल जाएगा इनको करने के लिए। उसके बाद आपके पास यहाँ से आ जाते हैं फिर से डिपार्टमेंट के क्वेश्चन। तो यहाँ पे है one byte is equal to how many bits, एक बाइट कितने बिट के बराबर होता है। ऑप्शन है आपके पास sixty four, thirty two, eight या फिर फोर। तो यहाँ पे इस क्वेश्चन का जो सही आंसर आएगा ये आएगा आपके पास सी, एट बिट्स के बराबर होता है one byte. In a network system which of the following is the most powerful computer. एक नेटवर्क सिस्टम में निम्न में से सबसे शक्तिशाली कंप्यूटर कौन सा है? डेस्कटॉप है, लैपटॉप है, नोटबुक है या फिर सर्वर है। तो यहाँ पे इस क्वेश्चन का जो सही आंसर आएगा ये आएगा आपके पास डी, सर्वर जो है ये आंसर हो जाएगा इसका सही। Which of the following keys on a computer keyboard occur only once. तो यहाँ पे हमें बताना है कंप्यूटर कीबोर्ड पर कौन सी कुंजी केवल एक ही बार होती है। तो ये आपको खुद देना आंसर, आपने कीबोर्ड बड़ी बार देखा होगा, कौन सी कुंजी सिर्फ एक ही बार होती है। कुछ एक होती है तो दो दो बार होती है, लेफ्ट राइट में आपको दोनों साइड दिख जाएंगी, लेकिन इनमें से कौन सी है जो नहीं होती है नहीं पता चला, डिस्क्रिप्शन में आप देखना, वहाँ पर मैं आंसर बता दूंगा। Which of the following term is used to define an error in computer programming that produces a wrong result? Computer programming में त्रुटि को, एरर को परिभाषित करने के लिए किस शब्द का प्रयोग किया जाता है जो गलत परिणाम देता है, यानी कि जो भी गलत परिणाम दे उसको, वो वाली जो एरर है उसको दिखाने के लिए, उसको बताने के लिए हमारे पास क्या होता है, क्या आप वर्ड यूज़ करते हैं, बग है, वायरस है, स्पाईवेयर है या फिर कुकीज़ है। क्वेश्चन का सही आंसर होगा बग, इसको बग कहा जाता है। A network security device that protects private data on a computer by filtering and blocking outsiders from unauthorized access is called. एक नेटवर्क सुरक्षा उपकरण जो बाहरी लोगों की अनधिकृत पहुंच से फिल्टर और अवरुद्ध करके कंप्यूटर पर निजी डाटा को सुरक्षा प्रदान करता है, उसको क्या कहा जाता है? रूटर कहा जाता है, फायरवॉल कहा जाता है, मोडम कहा जाता है या फिर मेलवेयर उसको कहा जाता है। क्वेश्चन का सही आंसर होगा आपके पास बी, उसको फायरवॉल कहा जाता है।
तो यहाँ पे उसके बाद बोला गया who is the winner of IPL 2020, तो एक क्वेश्चन करना है आपको, who is the winner of IPL 2022, वो अभी देख लेना कौन जीता है, मुझे तो नहीं पता, आपको पता है, आप देख लेना। अभी आपके मैचेस शायद चल रहे हैं, चल रहे हैं या ख़त्म हो गए हैं, वो आप देख लेना कौन जीता आईपीएल, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, कर लेना कौन सी टीम जीती है, वो इंपॉर्टेंट रहेगा। उसके बाद आपके पास कोविड वाला क्वेश्चन, इसको हम छोड़ रहे हैं क्योंकि ये आपके करंट में नहीं आ सकता है। करंट वाले टॉपिक आपको करने हैं तो वो आपको करंट में ही देखना पड़ेगा क्या इंपॉर्टेंट चीज़ हो रही है। अगला क्वेश्चन है आपके पास, ornithology is the scientific study of. Ornithology पक्षी विज्ञान जो है किसका अध्ययन है? बोन्स हैं, उसके बाद आपके पास गहने हैं, फिशेस हैं, बर्ड्स हैं, तो यहाँ पे ऑर्नामेंट्स है। तो यहाँ पे इस क्वेश्चन का जो सही आंसर आएगा, देखिए आपके पास यहाँ पे सिंपल लिखा हुआ है पक्षी विज्ञान, तो आप वर्ड से संबंधित है। ऑर्निथोलॉजी यानी कि पक्षियों का वैज्ञानिक अध्ययन है। उसके बाद आपके पास Mohiniyattam is a dance form from which of the following states states. तो यहाँ पे जो मोहिनीअट्टम है किस राज्य का एक नृत्य रूप है? अब देखिए ये पूछे जाते हैं नृत्य वाले कौन से हैं, ठीक है, भांगड़ा किसका है, मोहिनीअट्टम किसका है, तो ये सारे पूछे जाते हैं, गरबा किसका है, तो ये सारे, ठीक है। तमिलनाडु है, केरला है, कर्नाटका है, Maharashtra है। तो यहाँ पे इस क्वेश्चन का जो सही आंसर आ जाएगा आएगा आपके पास बी, केरला का है मोहिनीअट्टम जो है केरला का। तो यहाँ पे आपकी जो सी ऑप्शन आ जाएगी आ जाएगी B. Which of the following is the dance form from Gujarat? Gujarat का कौन सा डांस है हमें बताना है। नौटंकी है, भांगड़ा है, कथक है, ठीक है। कथकली, कथक जो है वो किसका है, नौटंकी किसका है, भांगड़ा किसका है, ये भी कर लेना। और जो गरबा है ये गुजरात का है, यहाँ पे डी ऑप्शन आपका सही हो जाएगा। Who compose our national song, कब इसको अपनाया गया, नेशनल आपका जो गीत है वो कौन सा है, किसके द्वारा उसकी रचना की गई है, सारे कर लेना। मोहम्मद इकबाल है, रविंद्रनाथ टैगोर है, मौलाना अब्दुल कलाम आज़ाद है, जयदेव है। तो यहाँ पे इस क्वेश्चन का जो सही आंसर आएगा ये आएगा आपके पास भी रविंद्रनाथ टैगोर जी के द्वारा इसको लिखा गया है। Brahmo Samaj was started by which of the following? Brahmo Samaj की शुरुआत किसके द्वारा की गई थी? स्वामी विवेकानंद है, केशव चंद्र सेन है, स्वामी दयानंद सरस्वती है, राजा राम मोहन राय। तो यहाँ पे इस क्वेश्चन का सही आंसर आएगा आपके पास डी, राजा राम मोहन राय के द्वारा ब्रह्मा समाज की स्थापना की गई थी। How many bones are there in adult human skeleton? एक वयस्क मानव कंकाल में कितनी हड्डियाँ होती हैं? तो गिनने मत वहाँ पे बैठ जाना, याद रखना 206 होती हैं। बी ऑप्शन यहाँ पे आपकी सही हो जाएगी। Which blood group is called universal donor? किस रक्त समूह को सार्वभौमिक दाता कहा जाता है? आपका कौन सा ब्लड ग्रुप होता है आपको सर्व सार्वभौमिक दाता कहा जाता है? ए बी ए बी या फिर ओ। तो क्वेश्चन का सही आंसर होगा डी। अगर आपका ओ ब्लड ग्रुप होता तो आपको यूनिवर्सल डोनर कहा जाता, आप किसी को भी ब्लड डोनेट डोनेट कर सकते थे, लेकिन सभी से आप रिसीव नहीं कर सकते थे। आप सभी का आप ब्लड जो है वो डोनेट तो आप सभी को कर सकते हैं, लेकिन ले किसी से ऐसे नहीं सकते थे, ठीक है। उसके बाद आपके पास Jim Corbett National Park is situated in which state? तो यहाँ पे देखिए एक सिंग वाले गेंडे, हाथी, एशियाटिक बब्बर शेर, ये ऐसे वैसे जो भी होते हैं, ठीक है, जो आपके थोड़े से अलग हैं। तो आपको ये चीज़ पता करनी है कि आपका जैसे जिम कार्बेट नेशनल पार्क है ये इंडिया के कौन से स्टेट में, कौन से राज्य में स्थित है। सबसे पहले यहाँ राजस्थान बोला गया है, चंडीगढ़ बताया गया है, उत्तराखंड है या फिर हिमाचल प्रदेश। तो देखिए जिम कार्बेट नेशनल पार्क जो है ये उत्तराखंड में स्थित है। क्या इसकी खासियत है ये सारे पढ़ लेना क्यों होता है, ठीक है। उसके बाद MATHAMATICS के फिर से आगे डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगा।
उसके बाद हमारे पास जो क्वेश्चन है जो हमें करना ही है, each postal circle is headed by, प्रत्येक postal सर्कल का नेतृत्व किसके द्वारा किया जाता है। अब यहाँ पे देखिए postal सर्कल होते हैं, postal सर्कल के बाद क्या होता है, उनको बाद में रीजन्स में बांटा जाता है। रीजन्स के बाद बात करें तो उनको डिविजन्स में बांटा जाता है और डिवीज़न के बाद उनको सब डिवीज़न में बांटा जाता है। इसका कौन है आपका इंचार्ज, इसका कौन है, इसका कौन है, ये सभी कर लेना। तो यहाँ पे बोला गया postal सर्कल यानी कि जो सबसे ऊपर वाला यहाँ पे postal सर्कल हम देख रहे हैं, इसका हेड कौन होगा, chief post master, chief post master general, post master general या फिर जनरल पोस्ट मास्टर। तो आप पीए की तैयारी कर रहे हैं, आपको ये क्वेश्चन तो बिल्कुल आता होना चाहिए, क्योंकि ये बहुत जगह आपके पास आपको यहाँ पे सीपीएमजी नहीं बोला गया होगा, हेड ऑफ सर्कल बोल दिया गया होगा, तो ये आपको पता होना चाहिए वो कौन होगा। तो यहाँ पे इस क्वेश्चन का जो सही आंसर आ जाएगा ये आ जाएगा आपके पास chief post master general CPMG जो होता है postal सर्कल का हेड होता है। ए बी ऑप्शन आपकी सही हो जाएगी। मैच दी फॉलोइंग, अब हमें इनको मिलाना है आपस में, हमें हेडक्वार्टर बताना है कौन से सर्कल का कौन सा है। सबसे पहले गुजरात की बात करें तो देखिए गुजरात का कौन सा है। अब कुछ एक तो ऐसे भी सर्कल है जहाँ पे उनकी स्टेट कैपिटल है, वो तो सिंपल है, आपको पता है आपने राज्य राजधानियाँ की हैं तो आपको आ जाएगा। लेकिन यहाँ पे कुछ एक अलग से हैं जिनकी आपकी आपका जो हेडक्वार्टर है वो उनकी स्टेट कैपिटल नहीं है। जैसे गुजरात की बात करें, गुजरात का कहाँ पे है, अहमदाबाद में, तो यहाँ पे फोर्थ लग जाएगा। केरला का तिरुवनंतपुरम है, ये तो चलो इसकी राजधानी है। उड़ीसा का भुवनेश्वर है। अब ये नॉर्थ ईस्ट जो है इसका है शिलोंग। अब नॉर्थ ईस्ट में क्या होता है, आपके पास टोटल सिक्स स्टेट्स हैं, छः स्टेट्स के नाम याद कर लेना, उन छः स्टेट्स का हेडक्वार्टर शिलोंग रहेगा। उनमें से किसी का भी नाम आया और हेडक्वार्टर पूछा गया तो कंफ्यूज मत होना, शिलोंग आ जाएगा। तो यहाँ पे देखिए हमारे पास पहला जो है ए जो है ये किससे, फोर्थ से मिल रहा है, तो यहाँ पे कहाँ पे है, सिर्फ बी में मिल रहा है। उसके बाद बी की बात करें, केरला तिरुवनंतपुरम से बी का फर्स्ट आ जाएगा, सी है उड़ीसा भुवनेश्वर सेकंड से आ जाएगा और यहाँ पे डी थर्ड से आ जाएगा। बी ऑप्शन आपकी सही हो जाएगी। Which of the statement given below is or are factually correct, तो यहाँ पे हमें बताना है तथ्यात्मक रूप से कौन सा कथन सही है। S S R M and S R M is the administrative and operative in charge of all R M S office and sections. S S R M या फिर एस आर एम सभी आर एम एस कार्यालयों और अनुभागों का प्रशासनिक और संचालन प्राधिकारी होता है। उसके बाद हमारे पास दूसरी ऑप्शन बोल गई S S P, S P is the administrative and operative in charge of all post office. S S P senior superintendent of post office या फिर सुपरिटेंडेंट जो होता है सभी डाकघरों का प्रशासनिक और संचालन प्राधिकारी होता है। यहाँ पे ऑप्शंस बोली गई only first is correct, only second is correct, both first and second are correct, neither first nor correct, तो दोनों ही सही है। तो यहाँ पे इस क्वेश्चन का जो सही आंसर आ जाएगा ये आएगा आपके पास सी। अगला क्वेश्चन है हमारे पास, बड़ी सी full form of NDC. NDC की फुल फॉर्म आपको बतानी है। नॉन डिलीवरी सेंटर है, नॉन डिलीवरी सर्कल है, नोडल डिलीवरी सर्कल या फिर नोडल डिलीवरी सेंटर। तो यहाँ पे इस क्वेश्चन का जो सही आंसर आएगा डी, नोडल डिलीवरी सेंटर।
उसके बाद आपके पास in term R I C T device what does R I C T means. R I C T device के संबंध में आर आई सी टी जो होता है, आप आर आई सी टी पे डिवाइस पे काम करते हैं ब्रांच ऑफिस में, वो आर आई सी टी जो डिवाइस है उसका पूरा नाम क्या है? Rural centre information, rural information and communication technology या फिर rural and city information technology, rural information and communication device. Question का जो सही आंसर आएगा rural information and communication technology, ग्रामीण सूचना और प्रौद्योगिकी संचार, बी ऑप्शन आपकी सही हो जाएगी। और valid licence for a franking machine is issued by, franking machine के लिए वैध लाइसेंस जो होता है किसके द्वारा जारी किया जाता है? S S P S P of the postal division where is machine is located. तो यहाँ पे देखिए सबसे पहले जहाँ पर मशीन स्थित है, यानी कि जिस भी postal डिवीज़न में आपकी मशीन का आपको प्रयोग करना है वहाँ का जो हेड ऑफ डिवीज़न होगा वो इसका लाइसेंस जारी करेगा। Senior post master of head post office, sub post master या फिर assistant superintendent of post office. तो यहाँ पे इस क्वेश्चन का जो सही आंसर आ जाएगा ये आएगा आपके पास S S P S P of the postal division where the machine is located, जहाँ पे मशीन का आपको यूज़ करना है वहाँ का जो भी हेड होगा, हेड डिवीज़न होगा, वो आपका हो जाएगा फ्रैंकिंग मशीन लाइसेंस का अथॉरिटी, वो ही आपको इशू करेगा। Which of the following statements regarding remotely managed franking machine are correct? Remotely managed franking machine के संबंध में कौन सा कथन सही है? सबसे पहले licence for remotely managed franking machine to be used in post office be obtained from the post master of head post office. तो जो डाकघर में उपयोग किए जाने वाले रिमोटली मैनेज्ड फ्रैंकिंग मशीन होते हैं उनका लाइसेंस प्रधान डाकघर के पोस्ट मास्टर द्वारा जारी किया जाता है। Franked articles can be tendered at the counter on the same day of franking. तो फ्रैंक किए हुए लेखों को फ्रैंकिंग की तारीख पर ही काउंटर पर प्रस्तुत करना चाहिए। तो यहाँ पे ऑप्शंस आपके पास क्या बोलेंगे, only first, only second, both first and second, neither first nor second. 82 जो क्वेश्चन है इसका जो सही आंसर आ जाएगा आपके पास ये आ जाएगा आपके पास ओनली सेकंड ऑप्शन जो है ये सही है, फर्स्ट वाली आपकी गलत है। Which of the following types of articles are accountable articles? कौन कौन से लेख जो है जवाबदेह लेख हैं, यानी कि कहीं ना कहीं इनका रिकॉर्ड रहता है। सबसे पहले रजिस्टर्ड लेटर है, रजिस्टर्ड पार्सल है, स्पीड पोस्ट लेटर है, स्पीड पोस्ट पार्सल है या फिर फ्रैंक्ड ऑर्डिनरी लेटर है। तो यहाँ पे इस क्वेश्चन का जो सही आंसर आ जाएगा ये आ जाएगा आपके पास सी। ठीक है, आपके जो आप फर्स्ट सेकंड थर्ड और फोर्थ हैं ये है आपके पास अकाउंटेबल आर्टिकल्स, लेकिन फ्रैंक्ड ऑर्डिनरी लेटर नहीं है, इसका कोई रिकॉर्ड नहीं रहता है, पोस्ट कर दिया पहुंच जाएगा, पहुंचना तो चाहिए लेकिन कोई ज़रूरी भी नहीं है रिकॉर्ड आपको कहीं पे मिले। उसके बाद है the weight of an unregistered parcel that can be accepted in post office shall not exceed. एक अपंजीकृत पार्सल, बिना रजिस्ट्रेशन वाला कोई भी पार्सल है post office में कितने किलोग्राम तक उसको एक्सेप्ट किया जाएगा? तो बहुत ही आसान क्वेश्चन है, बार बार वीडियोस में आ रहा है। फोर के जी या फोर हंड्रेड ग्राम्स है, टू फिफ्टी या फिर टेन के जी। क्वेश्चन का सही आंसर होगा या चार के जी से अधिक नहीं होना चाहिए।
Registration of an article is compulsory in which of the following cases. निम्नलिखित में से किस मामले में एक लेख का पंजीकरण अनिवार्य है? सबसे पहले parcel exceeding ten K G, parcel exceeding four K G, insured article, आपके वीपी आर्टिकल्स। तो यहाँ पे ऑप्शंस जो है आपके पास वो क्या दी हुई हैं, all are correct, first second third correct, second third fourth correct, या फिर थर्ड और फोर्थ ओनली। तो यहाँ पे इस क्वेश्चन का जो सही आंसर आएगा ये आएगा आपके पास सी। आपके पास सेकंड थर्ड और फोर्थ ऑप्शन सही है, ठीक है। चार किलोग्राम से अधिक का कोई भी पार्सल है तो उसको आपको रजिस्टर करवा के भेजना पड़ेगा। इंश्योर्ड आर्टिकल है तब भी रजिस्ट्रेशन कंपलसरी है, वीपी आर्टिकल है तब भी रजिस्ट्रेशन कंपलसरी है। सी ऑप्शन आपकी यहाँ पे सही हो जाएगी। Custom control is exercised on which of the following का सीमा शुल्क नियंत्रण निम्न में से किस पर किया जा सकता है? सबसे पहले article posted in India to be delivered in India. सबसे पहले भारत में अगर कोई लेख को प्रेषित किया जाता है और भारत के बाहर जिसका और जिसका वितरण भी भारत में ही हो रहा है, ठीक है, यानी कि पोस्ट भी है भारत के भीतर आप कर रहे हैं और डिलीवर भी भारत के भीतर ही हो रहा है। Article posted in India to be delivered outside limits of India. उसके बाद आपके पास आपने आर्टिकल को पोस्ट तो किया भारत के भीतर, लेकिन वितरण उसका जो है भारत की सीमाओं से बाहर होगा। Article posted outside India to be delivered outside India, या फिर भारत से बाहर आर्टिकल को पोस्ट कर रहे हैं, भारत के बाहर ही उसका वितरण हो रहा है। Article posted outside India to be delivered within India, या फिर आर्टिकल को भारत के बाहर से पोस्ट किया गया और वितरण उसका भारत के भीतर होगा। ऑप्शन है आपके पास first second only, second third only, second और फोर्थ ओनली, थर्ड और फोर्थ ओनली। तो यहाँ पे सी ऑप्शन जो आपकी सही हो जाएगी। सेकंड और फोर्थ ऑप्शन है आपकी सही है। जो सीमा शुल्क नियंत्रण है वो कहाँ पे होता है? जब भी आपका आर्टिकल आपके भारत की सीमाओं को लांघता है, चाहे वो बाहर से अंदर आ रहा है चाहे अंदर से वो बाहर जा रहा है, ऐसी स्थिति में उसके ऊपर कस्टम कंट्रोल एक्सरसाइज किया जाता है। तो यहाँ पे आपकी सी ऑप्शन सही हो जाएगी। अगला क्वेश्चन है आपके पास, customs control is exercised by सीमा शुल्क नियंत्रण का प्रयोग किसके द्वारा किया जाता है? Officers of custom department only, केवल सीमा शुल्क विभाग के अधिकारियों द्वारा, officers of postal department only, या फिर डाक विभाग के कर्मचारियों द्वारा, अधिकारियों द्वारा, both and B, neither A nor B. Question का जो सही आंसर आ जाएगा officers of custom department only, सीमा शुल्क विभाग के जो अधिकारी होते हैं उनके द्वारा सीमा शुल्क नियंत्रण का प्रयोग किया जाता है। Custom control for postal articles is primarily exercised in which of the following offices. तो यहाँ पे हमें बताना है डाक वस्तुओं के लिए सीमा शुल्क नियंत्रण मुख्य रूप से निम्न में से किस कार्यालय में प्रयोग किया जाता है? स्पीड पोस्ट हब है, फॉरेन post office है, जनरल post office है, या फिर पार्सल हब है। तो यहाँ पे इस क्वेश्चन का जो सही आंसर आ जाएगा ये आ जाएगा आपके पास बी, फॉरेन post office में किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके पास postal appraiser and principal postal appraiser is. तो यहाँ पे डाक मूल्यांकक और प्रधान डाक मूल्यांकक क्या है? अभी यहाँ पे आपको डाक साथ में दिख रहा है, आप सोच रहे होंगे post office क्या है। चलिए ऑप्शंस एक बार कर लेते हैं। Postal officer accessing postal articles for custom control. सबसे पहले सीमा शुल्क नियंत्रण के लिए डाक वस्तुओं का आकलन करने वाले जो डाक अधिकारी होते हैं। दूसरा यहाँ पे बोला गया custom officers accessing postal articles for custom control, या फिर सीमा शुल्क नियंत्रण के लिए डाक वस्तुओं का आकलन करने वाले सीमा शुल्क अधिकारी। नाइदर ए नोर बी बोथ एंड बी। तो यहाँ पे इस क्वेश्चन का जो सही आंसर आ जाएगा बी, ठीक है। आपके पास जो कस्टम ऑफिसर्स होते हैं जो आपकी डाक वस्तुओं पर कस्टम कंट्रोल जो है उसका प्रयोग करते हैं, उनको क्या कहा जाता है? postal अप्रेजर या फिर प्रिंसिपल postal अप्रेजर कहा जाता है। चाहे इनका नाम डाक मूल्यांकक है, लेकिन ये डाकघर के कर्मचारी नहीं होते हैं, ये आपके कस्टम डिपार्टमेंट के अधिकारी होते हैं। Asia Pacific Postal Union has its headquarter in. Asia Pacific Postal Union का हेडक्वार्टर जो है ये कहाँ पर स्थित है? ऑप्शंस हैं आपके पास Bangkok Thailand one, Switzerland, Washington DC USA या फिर हांगकांग। तो एशिया पैसिफिक postal यूनियन का हेडक्वार्टर बैंकॉक थाईलैंड में है, तो यहाँ पे आपकी ए ऑप्शन जो है सही हो जाएगी। अगला क्वेश्चन है आपके पास, what are airmail post cards? Airmail post card क्या होते हैं? Post card issued by post office for transmission by air to foreign countries. विदेशों के लिए हवाई मार्ग द्वारा प्रसारित होने वाले post card. Post cards issued by post office for transmission by surface to foreign countries. विदेशों के लिए सतह मार्ग द्वारा प्रसारित होने वाले पोस्ट कार्ड जो डाकघर के द्वारा इशू किए जाते हैं। Post card issued by post office for transmission by air within India या फिर भारत के भीतर हवाई मार्ग द्वारा प्रेषित करने के लिए इशू किए गए डाकघर द्वारा पोस्ट कार्ड, इनमें से कोई भी नहीं। तो यहाँ पे इस क्वेश्चन का जो सही आंसर आएगा ये आएगा आपके पास है post cards issued by post office for transmission by air to foreign countries. The general maximum limit of weight for foreign parcel is. विदेशी पार्सल के लिए वजन की सामान्यतः अधिकतम सीमा जो है ये क्या है? तो ऑप्शन है आपके पास पाँच के जी, दस के जी, ट्वेंटी के जी या फिर टू के जी। क्वेश्चन का सही आंसर आएगा आपके पास बी सी ट्वेंटी के जी, ठीक है। किसी भी फॉरेन पार्सल का जो आपका मैक्सिमम वेट हो सकता है वो कितना हो सकता है? बीस किलोग्राम हो सकता है। In case of which of the following items insurance is compulsory condition for transmission by foreign post. निम्नलिखित में से किस वस्तु के मामले में विदेशी डाक द्वारा प्रसारण के लिए बीमा अनिवार्य शर्त है? सबसे पहले bank notes, precious stone, jewellery या फिर ऑल the above. यहाँ पे इस क्वेश्चन का सही आंसर आएगा डी, इन सभी के लिए इंश्योरेंस जो है बहुत जरूरी है। ध्यान रखना कि इन आर्टिकल्स के लिए रजिस्ट्रेशन कंपलसरी है, किन के लिए इंश्योरेंस कंपलसरी है, किन की आप रजिस्ट्रेशन करवा सकते हैं, किन की ज़रूरत नहीं है। ये सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हैं, अच्छे से कर लेना। Receipts for custom duty paid can be issued by. भुगतान किए गए सीमा शुल्क की रसीद जो होती है वो कौन प्रदान करता है? Foreign post office, head post office, both and B, superintendent of post. तो यहाँ पे इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा आपका सी, बोथ एंड बी। इन दोनों में से कोई भी कर सकता है, आप किसी से भी प्राप्त कर सकते हैं। Which of the following statements with respect to aerogram are correct? Aerogram के संबंध में कौन सा कथन आपको बताना है सही है? सबसे पहले यहाँ पे बोला गया है aerogram is exclusively transmitted by airmail. Aerogram विशेष रूप से एयरमेल द्वारा प्रेषित होता है। Aerogram has no corresponding category in surface mail. सतह मेल में एरोग्राम की कोई भी संगत श्रेणी नहीं है, कोई भी सगा संबंधी आपको इसका सरफेस मेल में नहीं मिलेगा। ओनली फर्स्ट है, ओनली सेकंड है, both first and second, neither first nor second. यहाँ पे इस क्वेश्चन का जो सही आंसर आएगा C, both first and second are correct. Who among the following is the founder of Microsoft? Microsoft जो है इसके संस्थापक कौन है? स्टीव जॉब्स है, बिल गेट्स है, सत्या नडेला या फिर वॉरेन बफे। तो यहाँ पे इस क्वेश्चन का जो सही आंसर आएगा बी, बिल गेट्स हैं।
उसके बाद है which of the following is not peripheral in computer technology, निम्न में से कौन कंप्यूटर शब्दावली में परिधीय नहीं है? मदरबोर्ड है, माउस है, कीबोर्ड है या फिर प्रिंटर है। तो यहाँ पे देखिए इस क्वेश्चन का सही आंसर आएगा मदरबोर्ड। ये सारे क्या है आपके आउटपुट या इनपुट डिवाइसेस है। माउस क्या है आपका इनपुट है, और कीबोर्ड इनपुट है, प्रिंटर आउटपुट है, लेकिन मदरबोर्ड नहीं है, इनमें कहीं भी नहीं आता है। तो ये हो जाएगा ये आपका सही आंसर। और network designed to allow communication with an organisation is called, एक संगठन के भीतर संचार की अनुमति के लिए डिज़ाइन किया गया एक नेटवर्क क्या कहलाता है? इंटरनेट, इंट्रानेट, अर्थनेट या फिर ब्राउजर। क्वेश्चन का सही आंसर होगा आपके पास बी इंट्रानेट इसको कहा जाता है। A number that uniquely identifies each computer on the internet is called, एक शाखा, एक संख्या जो इंटरनेट पर प्रत्येक कंप्यूटर को विशिष्ट रूप प्रदान करती है या उसके लिए पहचानी जाती है, उसको क्या कहा जाता है? MAC ID, IP address, internet gateway या फिर नन ऑफ the above. Question का सही आंसर होगा बी आईपी एड्रेस इसको कहा जाता है। और आज की वीडियो का लास्ट क्वेश्चन है आपके पास, what does VPN stands for? VPN की क्या फुल फॉर्म है? Visual processing network, vast promotion network, virtual protocol network या फिर वर्चुअल प्राइवेट नेटवर्क। क्वेश्चन का सही आंसर आ जाएगा आपके पास डी वर्चुअल प्राइवेट नेटवर्क। तो ये था वेस्ट बंगाल सर्कल का क्वेश्चन पेपर, बहुत ज़्यादा टफ नहीं है, ठीक है। अगर आप सारे क्वेश्चंस जो पढ़े हुए हैं वो करके जाते हैं तभी डिपार्टमेंट के 50 में से लगभग 45 क्वेश्चन जो है आपने बार बार कहीं ना कहीं रिपीट किए होंगे। जो हम करते हैं उसमें हमने कहीं ना कहीं बार बार ये रिपीट किए हैं, ठीक है। थोड़े से क्वेश्चन ऐसे होते हैं जो हम प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर्स में से कंप्लीट कर सकते हैं। तो बहुत ज़्यादा आसान क्वेश्चन आते हैं, बहुत कहीं भी टफ मुझे नहीं लगता है। आपके जीके के भी बहुत आसान क्वेश्चन हैं, कोई ज़्यादा टफ नहीं है, तो आप आसानी से इनको कर सकते हैं, ठीक है। एग्जाम जो आप आसानी से क्लियर कर सकते हैं। और रेगुलर क्लासेस जो आप जुड़ना चाहते हैं मैसेज हमें कर सकते हैं, और साथ में 40 प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर्स की पीडीएफ फाइल्स विद सोल्यूशन हम आपको प्रोवाइड करवाएंगे। तो बहुत अच्छी तैयारी हो जाएगी अगर आप ये सारा कर लेते हैं। उसका इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस की जैसे अभी आईटी मॉडर्नाइजेशन की बात करें तो लोगों हमने इसके भी 200 के करीब क्वेश्चंस बनाए हैं, ठीक है। तो वो इतने इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस आप करके जाते हैं, 10 मार्क्स आपके आएंगे, 10 में से 10 आप ला सकते हैं। तो ये इस तरह से तैयारी रहती है, कुछ आप जुड़ सकते हैं हमारे साथ। और किसी भी क्वेश्चन का आंसर आपको गलत लगा है, आपसे रिक्वेस्ट है उस चीज़ के लिए कमेंट सेक्शन में कमेंट कर दें। बाकी भी कमेंट सेक्शन ज़रूर चेक करें, जिसको लगता है नहीं है कोई भी गलत, जो मेरे जैसा है कि हाँ ठीक है सारा जो भी पढ़ा है, तो वो प्लीज़ वो भी कमेंट सेक्शन चेक कर लें। बाद में आप दोष देते हैं कि आपके वजह से गलत हुआ है कोई क्वेश्चन, तो उसमें बहुत बुरा लगता है। तो आप उसके लिए कमेंट सेक्शन ज़रूर एक बार चेक करें, वो उसी में आपका ही फ़ायदा है। कोई भी क्वेश्चन ऐसा है जो आपने गलत याद कर लिया, वहाँ पे आगे आप फिर गलत करके आ जाएंगे तो कोई फ़ायदा नहीं होगा, तो आप वहाँ पे चेक कर सकते हैं, ठीक है फ्रेंड्स, थैंक यू।